साथियों, इस बार जब मैं Japan आया हूं तो हमारे डिप्लोमेटिक संबंधों को 70 साल होने जा रहे हैं, 7 दशक। साथियों, आप भी यहां रहते हुए अनुभव करते होंगे, हिंदुस्तान में भी हर कोई अनुभव करता है कि भारत और Japan नेचुरल पार्टनर है। भारत के विकास में, भारत की विकास यात्रा में Japan की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। Japan से हमारा रिश्ता आत्मीयता का है, अध्यात्म का है। Japan से हमारा रिश्ता सहयोग का है, अपनेपन का है। और इसलिए एक प्रकार से इस रिश्ता हमारा सामर्थ्य का है, ये रिश्ता सम्मान का है और ये रिश्ता विश्व के लिए साझे संकल्प का भी है। Japan से हमारा रिश्ता Buddha का है, बोध का है, ज्ञान का है। हमारे महाकाल है तो Japan में दाइकोकुतेन है। हमारे ब्रह्मा है तो Japan में बोनतेन है। हमारी मां सरस्वती है तो Japan में बेंजाइतेन है। हमारी महादेवी लक्ष्मी है तो Japan में किचिजोतेन है। तो हमारे गणेश हैं तो Japan में कानगीतेन है। Japan में अगर जैन की परंपरा है तो हम ध्यान को, मेडिटेशन को आत्मा से साक्षात्कार का माध्यम मानते हैं। 21वीं सदी में भी भारत और Japan के इन सांस्कृतिक संबंधों को हम पूरी प्रतिबद्धता के साथ आगे बढ़ा रहे हैं। और मैं तो काशी का सांसद हूं और बड़े गर्व से कहना चाहूंगा कि Japan के पूर्व प्रधानमंत्री श्री अबे जब काशी आए थे तब उन्होंने एक बहुत बढ़िया सौगात काशी को दी। काशी में Japan के सहयोग से बना रुद्राक्ष और जो मेरी कभी कर्मभूमि रही वो अहमदाबाद में जैन गार्डन और काइजन एकेडमी, ये ऐसी बातें हैं जो हमें कितनी निकट लाती हैं।
यहां आप सभी Japan में रहते हुए इस ऐतिहासिक बंधन को और मजबूत बना रहे हैं और सशक्त कर रहे हैं।